Hi friends and welcome back to another video. और गाइस इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि आपके फ़ोन के लिए कौन सी Gallery Album ऐप सबसे ज़्यादा बेस्ट है, और वो गैलरी लगभग दोस्तों मैं खुद काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहली बात दोस्तों ये कि आपके फ़ोन में जितने भी अपडेट आते हैं आपको पता होगा कि उसमें दोस्तों गैलरी का कभी भी चेंज नहीं होता। गैलरी का दोस्तों बहुत ही कम चेंज होता है। एंड हम सभी के पास है Xiaomi के फ़ोन जिसमें जो गैलरी है वो दोस्तों कुछ इस तरह की होती है। और आपने कई बार नोट करा होगा कि जब भी आप इसे ओपन करते हैं तो काफ़ी स्लो जो है फोटोज़ लोड होती हैं, और अगर आप रिसेंट में बहुत सारी फोटोज़ को खींचेंगे तो वो भी दोस्तों काफ़ी धीरे ये दिखाएगा। और इसमें आपको काफ़ी फोल्डर्स मिलेंगे अंदर, यानी कि और आपको जो है अपनी फ़ोटोज़ को फोल्डर्स के अंदर जाके फाइंड करना पड़ता है। तो ये दोस्तों गैलरी ठीक है लेकिन काफ़ी स्लो हो जाती है। और अगर आप मेरी रिसेंट वीडियो में जाकर देखेंगे तो लगभग दोस्तों मैं ये गैलरी को एक डेढ़ साल से भी ज़्यादा टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी अच्छी मुझे ये लगती है, जिसका नाम है Sony Album. ओपन करते देखेंगे तो ये इसका यूज़र इंटरफेस, जहाँ पर होम स्क्रीन में आपको ऐसे मिलता है और ऊपर की तरफ टॉप में जो आपकी फोटोज़ है वो अपने आप चेंज होती है, यानी कि जो आपकी ओल्ड फोटोज़ को ये ऊपर शो करेगा। तो इसमें आप दोस्तों देखेंगे तो फोटोज़ इस तरह से आती है, जहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने पे आपकी जितनी फोटोज़ है देखेंगे कितनी जल्दी जो है वो लोड हो जाती है एंड जो इसका रिस्पॉन्स है काफ़ी अच्छा आता है। तो इसके दोस्तों मैं आपको कुछ फीचर्स बताता हूँ, जैसे कि थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको videos, photos, camera effect, folder setting और फीडबैक जैसे कुछ मिल जाते हैं। तो वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आपकी सारी वीडियोस यहाँ पे शो करेगा। और अगर आपको फोल्डर वाली गैलरी अच्छी लगती है तो अगर आप फोल्डर पे क्लिक करते हैं तो देखेंगे यहाँ पे आपके सारे फोल्डर्स में आएंगे। जैसे कि आपने एम आई ड्रॉप से लिया तो एम आई ड्रॉप का फोल्डर बनेगा, शेयरिट से लिया तो शेयरिट में अलग आएगा। और अगर आप जिस पे भी ओपन करते हैं तो ये एक एनिमेशन के साथ ओपन होता है, जैसे कि एम आई यू एस सिक्स की गैलरी थी तो ये जो एनिमेशन के साथ गैलरी ओपन होती है और काफ़ी अच्छी लगती है। और एक और बेस्ट फीचर ये कि अगर आप होम स्क्रीन पर टू फिंगर से जूम करेंगे तो इस तरह से आप इस गैलरी को एडजस्ट यानी कि छोटा बड़ा कर सकते हैं, और बड़ा करने के और छोटा करके आप जो एक साथ बहुत सारी फोटोज़ को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों ये फीचर भी इसका मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। तो और यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद थीम में जाएंगे तो यहाँ पर आपको डार्क और लाइट मिलेगा। अगर आपको डार्क कलर अच्छा लगता है तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं डार्क कलर में, और जो, जो आपकी जो गैलरी है इस तरह से पूरी जो है डार्क हो जाती है। तो अब दोस्तों अगर आप बात करें इस गैलरी के डाउनलोड होने की, कैसे आप इसको डाउनलोड करें अपने फ़ोन में, आपको इस कैसे इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, वैसे तो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे ही रखा है, और अगर आप देखेंगे तो आपको ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं मिलेगा, और अगर आपको तो प्ले स्टोर पर मिल भी गए तो आप वहाँ से डाउनलोड नहीं कर सकते। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने दोस्तों लिंक दे रखा है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कीजिए। सोलह एम बी की गैलरी है और आप डाउनलोड करके एक बार अपने फ़ोन में इंस्टॉल कीजिए, आपको दोस्तों जरूर पसंद आएगी। सबसे अच्छी बात दोस्तों इस गैलरी की ये है कि आपको ये बिना ऐड के मिलेगी, इसमें आपको एक भी ऐड नहीं मिलने वाला और काफ़ी अच्छी है दोस्तों गैलरी एकदम चलेगी। और अगर आप किसी भी फोटो को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि स्लाइड शो, यूजर नेम और कास्ट, काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती है जिनको आप डायरेक्टली इस जो है गैलरी में यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि अगर आप यहाँ पे एडिट पे भी जाएंगे तो आपको सीधा आपके फ़ोन के एडिटर ऐप में लेकर चला जाएगा। तो गाइस काफ़ी बढ़िया है, एक बार आप अपने फ़ोन में जरूर ट्राई कीजिएगा। आपको अगर अच्छी लगे तो आप इसे डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए और अपने फ़ोन में यूज़ कीजिए। बाकी इस वीडियो में आप सभी लोगों को इतना ही बताना था, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना, इस तरह की वीडियोस के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए THANKS - FOR - WATCHING.